नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10, 11 और 12 नवंबर मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अब आपके जीवन काल में नया चमत्कार शुरू होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, भूल जाइए पिछले समय की दुख भरी जिंदगी, पिछले समय की दर्द भरी यादें, क्योंकि दोस्तों भगवान शनिदेव आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़ा चमत्कार करने वाले हैं, जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन ही बदल जाएगा। यूं कहें तो दोस्तों आपके भाग्य की नई गाथा यह समय स्वयं कर्मों के दाता भगवान शनिदेव लिखने वाले हैं, जिनमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ खुशियां होगी, सिर्फ आपके जीवन काल में आपकी सारी सुख सुविधाएं होगी। जी हाँ दोस्तों, जिनमें सबसे ज़्यादा आनंद की अनुभूति होगी। और दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले समय में आपने बहुत ही ज़्यादा दुख झेले हैं, बहुत ही ज़्यादा संकट समस्याओं का सामना किया है। और दोस्तों इन सभी के बावजूद भी आपने कभी भी भगवान शनिदेव के ऊपर अपने विश्वास, अपनी आस्था को नहीं छोड़ा है। और दोस्तों इसी के कारण भगवान शनिदेव आपके ऊपर यह समय बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हो गए हैं। और अगली सुबह से आप सभी के जीवन काल में जो जो खुशखबरियां देने वाले हैं, जो जो चमत्कार करने वाले हैं, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर निर्मित आप सभी को बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव लिखेंगे, दोस्तों शनिदेव का आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक बहुत ही अच्छे कहानी से, एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपके जीवन की सबसे बड़ी सच्चाई है। और दोस्तों इसमें आप अनजान क्यों रहते हैं, दोस्तों इन बातों को आप बहुत ही गौर से सुनिएगा। अगर आपकी दिल को छू ना जाए तो दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर ही बताइएगा कि दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का एक भक्त एक 80 वर्ष बुजुर्ग था, जो कि दिल का ऑपरेशन उनका हुआ था। और जब उसका बिल आया 8 लाख रुपया, बिल देखने के बाद बुजुर्ग के आंखों से आंसू आ गए। यह देखकर डॉक्टर ने कहा कि आप बिल्कुल भी मत रोइएगा, मैं ये बिल कम कर देता हूँ।
तो बुजुर्ग ने कहा, यह बिल तो बहुत ही ज़्यादा कम है, अगर 10 लाख की भी होती तो भी मैं देने में समर्थ हूँ। आंसू तो इसलिए आ गया कि जिस प्रभु ने इस दिल को 80 वर्ष तक संभाला और उसने कोई बिल नहीं भेजा, आपने केवल इसे तीन घंटे संभाला, आठ लाख रुपया। वाह रे मेरे प्रभु, अब इतना ध्यान रखते थे हमारा। यह बात सुनकर वहां पर स्थित सभी की आंखों में आंसू आ गए। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर यह कहानी से आपको भी अपने जीवन काल में कुछ सीख मिली है, भगवान के प्रति भक्ति जगी है, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। जीवन काल में भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद आपको मिलेगा, आपका जीवन धन हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान शनिदेव ने जो अब आपके भाग्य को बदला है, जो आपके अब किस्मत को बदला है, आखिर कौन-कौन से खुशखबरियां आपको यह समय देने वाले हैं, आखिर कौन-कौन से चमत्कार आप सभी के जीवन काल पर, पारिवारिक जीवन में, बिजनेस व्यापार में, प्रत्येक क्षेत्र में कौन-कौन से चमत्कार भगवान शनिदेव करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पर शनिदेव की बात आती है तो दोस्तों भगवान शनिदेव दंड अधिकारी कर्मों के फलदाता माने जाते हैं। जब भी भगवान शनिदेव किसी के कर्म को देखते हैं तो दोस्तों उनके फलों की तुलना करते हैं, किसने अच्छे कर्म किए हैं, किसने कितना बुरे कर्म किए हैं, दोनों को मद्देनजर रखते हुए व्यक्ति को उनका हिसाब करके अच्छा फल देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह समय भी आप सभी के जीवन काल में भगवान शनिदेव आपको बहुत ही अच्छा फल देने वाले हैं, जो कि दोस्तों आप सभी के दिल को खुश करने वाले साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आइए बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों इन तीन दिनों का जो समय होगा, शनिदेव के आशीर्वाद से ग्रह गोचर बहुत ही अनुकूल है। सोसाइटी अथवा सामाजिक गतिविधियों में कुछ सराहनीय काम की वजह से आपकी योग्यता और काबिलियत की तारीफ होगी। आपका आत्मविश्वास और थोड़ी सी सावधानी आपको आपके कार्य में सफलता देगी। किसी खास वस्तु की खरीदारी भी संभव है। दोस्तों समय की गति आपके पक्ष में है, परंतु कोई भी लक्ष्य हासिल करने के लिए गतिविधियों में सलीका रखना भी जरूरी है। थोड़ी सी सूझबूझ द्वारा ही आप सफल भी रहेंगे। घर की जिम्मेदारियां निभाने तथा सामाजिक सक्रियता भी बनेगी। और साथ ही साथ दोस्तों परिवारजनों के साथ मिल बैठकर सलाह मशवरा करने से कई फैसले होंगे और यह फैसले बहुत ही सकारात्मक भी होंगे। पिछले कुछ समय से चल रही अव्यवस्था से आज कुछ सुधार महसूस होगा और आप भरपूर एनर्जी महसूस करेंगे। इसलिए सकारात्मक दृष्टिकोण रखें। कोई भी गिले शिकवे दूर करने का अनुकूल समय है। कोई उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी। वित्तीय स्थिति में भी सुधार आएगा। युवाओं को नौकरी से संबंधित किसी इंटरव्यू आदि में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं।
साथ ही साथ कुछ बेहतरीन संभावनाएं सामने आएंगे, परंतु समय का सदुपयोग करना आपकी योग्यता पर निर्भर करता है। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। व्यर्थ की गतिविधियों में समय और पैसा बर्बाद न करें। आपकी सफलता से चिढ़कर कुछ लोग आपको बरगलाने की कोशिश करेंगे, परंतु आप अपने कार्य में ही व्यस्त रहें। यह समय किसी भी तरह की यात्रा करना उचित नहीं है। व्यवसाय में कुछ परेशानियों के बावजूद भी योजनाएं काफी हद तक सफल होगी। बदलाव संबंधित कामों में उचित परिणाम हासिल होंगे। सरकारी सेवारत लोगों के ऊपर कार्यभार की अधिकता रह सकती है। अधिकारियों से मदद रहेगी। दोस्तों, किसी भी विपरीत परिस्थिति में घबराने की बजाय सावधानी ढूंढें। बिना मतलब दूसरों के मामले में हस्तक्षेप न करें, इससे संबंधों में खटास आएगी। साथ ही साथ बिजनेस में नए लोगों से मुलाकात फायदेमंद होगी। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। कर्मचारियों और साथियों के साथ मदद मिलेगी। ऑफिस में दूसरों के मामले में दखल न दें, अपने कामों पर ही ध्यान दें। दोस्तों, अपने सामर्थ्य से अधिक कार्यभार लेना आपको बुरी तरह थका देगा। रुपए पैसे संबंधित लेन देन को लेकर किसी के साथ लड़ाई झगड़े होने जैसी आशंका है, परंतु सावधानी रखने से इन परिस्थितियों को टाला जा सकता है। दूसरों के झमेले में न पड़ें, अन्यथा बैठे बिठाए आपके ऊपर भी कोई मुसीबत आ सकती है। विद्यार्थियों को किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए समय बहुत ही मेहनत जरूरत है। किसी सीनियर की मदद लेने से संकोच न करें। बिजनेस के नज़रिए से समय बेहतर है। कोई नया ऑर्डर या अनुबंध हासिल हो सकता है, इसलिए कोशिश करते रहें और ध्यान रखें। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी आपसी संबंधों में मधुरता बनाए रखने के लिए कोई छोटी मोटी नकारात्मक बातों को तुलना न दें। युवाओं को प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। पति पत्नी के बीच आपसी सहयोग और सामंजस्य बना रहेगा। घर में सुखी भरा माहौल रहेगा। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो स्वास्थ्य संबंधित छोटी मोटी परेशानी रहेगी। अनुशासित दिनचर्या रखने से स्वस्थता बनी रहेगी। शारीरिक और मानसिक थकान रहेगी। कुछ समय अपने आराम और मनोरंजन के लिए समय जरूर निकालें। वहीं दोस्तों, आप बात करें तो आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, शनिवार के दिन यदि ये उपाय कर लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन में कोई भी परेशानी नहीं होगी, कोई भी आर्थिक तंगियां नहीं होगी। दोस्तों, शनिवार के दिन शनिदेव को काला उड़द अर्पित करें। ऐसा करने से व्यक्ति की आर्थिक समस्या खत्म हो जाती है और उसकी कुंडली में अगर शनि दोष है तो दोस्तों यह भी समाप्त हो जाता है। इसके साथ प्रत्येक शनिवार के दिन पीपल के पेड़ को जल अवश्य चढ़ाएं। इससे आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।